वार सिंगर में मैंने नौट किया है कि कभी भी सिंगर से आप कहें किसी मैफिलमें गाने के लिए तो एक बार ये जरूर कहते हैं कि थोड़ा कि अ थोड़ा तो डेकर टायड हूं थोड़ा कल जागे ना बहुत हां काफी अगर काफी इसली ट्रेविलिंग में एक बार में कोई नहीं गाता और फिर उसके बाद जब गाना शुरू करते हैं तो उनको बंद कराना पड़ता ऐसा बहुत जगे बाहर देखने को मिला लेकिन यहां बहुत अच्छा है और आप बहुत अच्छा गाई और एक चीज और देखा है कुछ सिंगर बड़े का आदर करने के लिए जब उनसे आप पूछिए कि आप गाते हैं तो जुक के प्याट सबूदें नहीं बस यह समली थोड़ा बस बस बात्रूम सिंगर हूं तो रभी जीन दादा नहीं सुनने बाद एक बार का अच्छा तो कभी बात्रूम में बुलाओ हमारी फिल्मों के लिए लोग कोशिश करने स्ट्रगल करने पूरे देश से मुंबई पहुंचते हैं स्ट्रगल करते हैं बायो डटा बनाके प्रोफाइल लेके ऑफिस टू आफिस जाते हैं तो जितने भी वहां लड़के भटक रहे होते हैं उनको एक जुमले से बहुत ग है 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 जी है है वो चला जाता है दूसरे ओफिस जाता है भी आप थोड़ा सा लेट हो गए हमने कली फाइनल किया था कोई बात नहीं अगली फिल्म है वो तीसरे ओफिस में गया जहां उन्होंने का अगली फिल्म है बोला सर डेट डाइरी रग दी डेट अभी से ले लिज कि अभी कुछ मनें सिंगर्स के लटके जटके ऑब्जर कियें कैसे गाते कवाली जो पहले होती दरगाहों पे वहां जो कॉम्टिशन होते थे आप उतने कॉम्टिशन नहीं होते मैंने देखे मेरा दावा है अगर आप पहली बार कवाली सुनने जाएं आप घबरा जाएंगे वह कवाल गाते गाते इतने डूब जाता है खो जाता है खौफनाग लगता है अल्या मैं तेरे बतने वाला मैं उल्फत लूटने वाला मैं तेरे तू मेरा ए मोला एं जाद रख मैं तेरी चौखत पे आया तो क्या के भर दे छोली बोले को अलवी डराऊना होता है के भर दे छोली जोली बुद आल्ला भी उपर से बोलते हैं क्या मांग रहा है इसको जल्दी दे और अल्ला भी उपर से बोलते ही क्या मांग रहा है इसको जल्दी देओ इसको ज़्यादा इंतजार मत कराओ धुलक फेक ये ना मार दे गजल वालों को देखा है मैंने गजल वाले ज़रूर से ज़्यादा मीठे हो जाते हैं स्टेज पे आए डेड़ सो रुपए का शाओ लोड़ा अब ऐसा लगता है पूरे मुल्क में इन से तमीज वाला आदमी और कोई नहीं है पूरे आवाज में लर्जिश मिठास डाल डाल के शहिद घोलेंगे आवाज भी भारी कर लेते हैं हरुन में पहात रखेंगे और आवडियंस में इसको खड़ा हुआ अब घर पाई इसे बोलते हो कि नार्मल बात करो यार अब यह समझ गया कि पूरे प्रगाम में यही परेशान करेगा तूँनको लगा पहले इसको सिट करो जी जरुज जरुफ ज़रु तस्षकिप कि आप तस्ष्रीफ रखें आप तस्षiği इनकी में ज़रू सुनाओंगगा जरू सुनाओंगा वह कहे कुछ रहा है वो भी ऐसा आई तेरे पर माई के तो कुछ भी बहल दाऊ है यह सोच रहा है कि यह मुझे तंग कर रहा है मैं ओडियोंस को क्यों बताऊं तश्रीफ रखे तश्रीफ रखे ज़रूर सुनाओंगा बहुत बहुत बहुतरी इन फर्माईश है और हरुमुनिय पर हाथ रखेंगे मादु जी को तालियों के साथ बिदा करेंगे हाँ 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 ने मुझे पता है मुझे बता रही थी फ्लाइट है और इसलिए उनको तुरंट जाना है फिर भी वह बैठी ठीक ठाक समय दिया आपके सिर एक दम गोल्ड स्पार्ट की बोतल लग रही है जी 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 है ना जी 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 वह रूफजा है रूफजा है जी अजय यह हरूमनें पर हाथ रखा और हाथ रखे पहले खुद ही खेलने लगते हैं आहा क्या बात है वाह आहा आहा माशाल्ला वाह आहा वह फिर खड़ा हुआ अभे तो ही मजे ले रहे है हम लोग भी बता क्या मजा रहा है जी जी बहुत बेतरी न फरमाईश आप बैठ जाईए बैठ जाईए किसके साथ हैं यह चेक करो पास हाई कि निंगे पास जी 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 जरूर सुनाओंगा जरूर सुनाओंगा और कुछ गजल काने वाले अपनी पूरी नॉलेज पबलिक उपर उडेल देते हैं अ बड़ा ही खुशुरत शेर है जनाव जाविद अखतर साथ का यह शेर है में जईनाव जानी जानी यह ळए किसार अखतर सब अंट यह बहुत ही एक नजम है यह नजम से तोड़ी से राग भेरु समें राग भेरु बहुत हुआ फिर वह खड़ा हुआ और दूकने नहीं थूकने के दिले प्रोग्राम रोको थूक क्या जी जी बहुत अच्छी फरमाईशे जरू सुनाओंगा इसके बाद सुनाओंगा आप इसके बाद सुनाओं और बहुत अच्छा कुछ गाते-गाते इतना गंदा-गंदा मुह बनाते हैं इतना खौफनाक मुह बनाते हैं वो सोचते हैं शायद इससे अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा कि जितने पैसे दियें वसूल रहा है महिनत तो कर रहा है एक मा की गोद में बच्चा डर गया मम्मी मम्मी वो अंकल अंकल को मना करो ना मम्मी क्या कह रही है डरो मत बता वो उसी तरफ रहेगा इस तरफ नहीं आएगा और आज तक मेरे साथ अगर आज मुजिशन होते तुम इसके और बहतर तरीके से बताता लेकिन आपके रिस्पॉंस से लग रहा है कि आप वहां तक समझ रहे हैं तो आचा कुछ गजल वाले और गंटे तक उनका तबले वाले इस क्या चलता रहता है पबली सोचती यह त्यारी तुम घर से करके क्यों नहीं आया फबली बैठी दो दो हजार रोपे की टिकेट लिके सब अबली से बैठी यह और तबले वाले ज़रा उठाई उठाई अवर उपर ऑब वो लिए अवर नीचे तोड़ा नीचे तोड़ा आर ऊपर उपर उपर चढ जा ना उपर उपर कोभीJा हां उसको जुना चुकना वाठ जया कि हाँ जो के लिए तो रूड़ी मारा है तो नहीं उसकोने खुद को इसलब्ध़ बहुत सारे लोग जो पहली इदा गजल को प्रोगामी सुनने आते हैं वह सोसने शायद यह जो हो रहा यही शो है तो कई बार तो कुछ लोग इतना देखके घर चले जाते हैं फिर पड़ो पड़ोसी बताता है तुम चले गए साले प्रोगाम उसके बाद था और कुछ गजलकार पब्लिक की बहुत हेल्प करते हैं ओडियंस की कोई अगर उनको मुश्किल लब्ज है डिफिकल्ट वर्ड है उर्दू का तो उसकी मीनिंग बताते चलते हैं तो कभी-कभी इतने आसान लब्जों की मीनिंग बताते हैं कि उसमें भी लोग भड़क जाते ह ये दौलत भी लेलो ये शोहरत भी लेलो खवातिन हजरात दौलत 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 मेंस प्रौपर्टी ए ख़ड़ा वने दौलत मलें कचाओडी अब इतना आइडिया है हम लोगो अब यारी मदर्सा खोल के बेठा है बाई गजल सुना है न बार वार मीनिंग बता रहा है यार जी जी बहुत बेतरी इंफरमाईश है बैठे इसके बाद सुनाओंगा बैठे बैठे इसके साथ है यार कौन लाया कौन इनको आच्छा बहुत महिर्वानी वाँ माशाललह वाँ तशीर रखे वाँ ये दौलत भी ले लो ये शोहरत भी ले लो शोहरत अब भी डंडा लेखे आया अगर शोहरत का मेनिंग बताया खोपड़ा खोल देंगे तर्बूस की तरहे जी जी बहुत महरवानी बहुत महरवानी माशाललह बड़ी खुबसूरत आउडियंस है तश्रीफ रखें भाई आप तश्रीफ आप बैट के बात करें जो कुछ कहना आप लिख के दे दें परची में जरू सुना होगा ये किस किस शायर की चीज़ सुनना चाहरे हैं ये जानबुच के बोल रहा है तबलेवाला बोला हमसे क्यों पूचर हमें भी सुनाई दे रह है किसके किसके वीज़्टिंग कार्ड लेने हैं और उनके घरों में प्रोगाम पकड़ना है हां उसकी से मूळन छेदन खतना खतने मगा रहे हैं किसे सबको अपने काम की तलाश पियार पियार करना होता है तो कुछ अगर गाते गाते अगर पैंचान की फेमली आ गई तो गाना रोकते नहीं है गाने के दारानी हाल-चाल पूछ लेते हैं और गाते गाते बता देते हैं कहाँ पर कुर्सी खा लिये ये द्व Random पी लेलो ये शोरत विलेलो ये द्वावि पाञी शोरत हु पाँचा हु उ आप माईना मत wandering चीन लो बोले तो गाना में बैठ जाओंगा और गाते-गाते कई बार देखते रहते हैं कि वावा किदर से आ रही है ये दौलते भी ले लो इधर किसी ने कर दिया वावा हर वोने उसी तर मोड दिया बोले तो भगत पूरी रात बीचों उठना नहीं बड़ा उर्दू दाँ बनके बैठा है ये दौलत भी ले लो ये शोहरत भी ले लो याद में खड़ा हुआ बहुत बहुत कर रहा है इसकी औरत भी ले तीसरे जो सिंगर है तीसरी जो प्रजाती है ये हैं पॉप सिंगर ये भी अपने आप आए जाते है नहीं तो जायतर भाहर से इंपोर्ट किये जाते है ये जो बड़े-बड़े इनके नाम है न माइकल जैक्सन, थैमसन, लिमका, फिलिप्स दवाईयों के नाम इनके प्रगाम देखने के लिए लोग हाई सोसाइटिक लोग जाते है कुछ लोग जो गाना नहीं समझते हो भी जाते है क्योंकि उनके प्रगाम के बाद वो टिकेट सामने शोकेस में रखते है कि हम लोग इस टाइब के भी शो देखने लगें आजकल इस तरक्की की निशानी पॉप सिंगर आएगा यह अगले साल के जंडे की बात हो रही है अरे वाव आप तो सब जिम्मेदारी ले रही हो थैंक्यू थैंक्यू पॉप सिंगर का प्रगाम देखने अपने अंधेरी में स्पोर्स स्टेडियम में होता है साथ वजे का प्रगाम है पबली को चार वजे जाना पड़ता है सिक्यूर्टी रीजन से अब एक फेमली को गुपता परिवार पहुँच गया अब इतने पासेज हैं पुलिस वालों कह रहा है आपके तीन कार्ड तो जोगशरी वाले गेट से हैं और आपके जो दो कार्ड ब्लू है किसी तरह सु करते-करते सब अंदर पहुचते हैं पानी बोतल छीण ली जाती है मुबाइल बं करा ली आजए आता है पता नहीं कितने कहां हो सरहत पे जा रहे हैं ही लोग पूरा परिवार दिखाई पड़ता है लेकिन मिल नहीं पाते हैं दूर से टोपी उतार होता है हम यहां है हम भी यहां है सब बैठे हुए गुपता फेमली फास गई अंगरेजी प्रोगाम में पॉप सिंगर साथ बजे का प्रोगाम नौ बजे आएगा और आते ही पहला जुमला इतना बेकार बोलता है पबलीक बोर हो रही है तीन घंटे प् आर यू इंज्वाइंग आर यू इंज्वाइंग मंबाइं मंबाइं गुपता जी बोले हां कमीने बहुत इंज्वाइं कर रहे हैं अब आ रहा है नौ बजे नहां धोके और दस बजे पुलीस आके बंद करवा देगी एक घंटे के लिए बीस हजार फुक गए हैं आई ल यह समना बोलो तो पॉप का शो ही नहीं लगता है आई लव यू अब गुपता जी टेंशन में आ गए उन्होंने बीटी आ से का पीछे बैठाओ तुम्हें देख देख बत्तमेजी कर रहा है फिर बोला आई लव यू आजाओ सभी से कह रहा है और एक सेंटेंस से पब्लि आर यू रड़ी अब गुपता जी देखो वही कहा था वही हुआ यह सवचरा हमाय भरो से आया है आर यू रेड़ी आजे इसको बताओ हमें इता इडिया नहीं है गाने का ओके लेड़ी जैन्मन आभी सिंग और एक स्टेप जरूर करते हैं इनके ग्रेंटफादर सिखा के गए हैं वह स्टेप ना करें तो पॉप का शोव फ्लॉप अगर दर्द होता है तो हाथ क्यों लगाते हूं अचा यह पॉप सिंगर जादा मेहनत नहीं करते हैं इनका बस चले तो पूरा गाना पॉपलीक से गवादे हैं हल्प पॉपली के हल्प जादा ले लेते हैं खुद एक लाइन गाएंगे बागी पॉपलीक से बोलेंगे गाओ लेंजंगे वड़ी को सिंग इसकैने को से चंप हेएंगे के डेलीक से ऐसम इसकाण whisper में यहां हिख एंगे एंगल परिषान होंके उन्होंने एवये को बोल है यहां आओ यह तुमने हमें किस खुशिम आगे बिठाया है यह देड़ घंटे सामीज गवा रहा इत्ता गाना हम पूरी जिंद्गी में नहीं गावा लॉंड़न के इज़त बचाविक चक्कर में गाय जा रहे हैं सारी आतें कौला गहीं अतडियां सब किर्तन कर रहीं अभी इसको पेमेंट तो नहीं किया पेमेंट आधी काटो आधी हमका दियो थैंक यू थैंक यू थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद राजी हुए